दोस्तों, मैं कुलदीप आपके लिए एक अनदर वीडियो के साथ। दोस्तों, मैं आज बात करूंगा nifty के बारे में। nifty जो जिस हिसाब से चल रहा है गए गए छः दिनों में जिस हिसाब से रफ्तार पकड़ा है उसके बारे में मैं आज बात करूंगा। दोस्तों, ये वीडियो में मैं पूरी तरीके से long term investor, short term investor जिनको अभी आने वाले टाइम में क्या टारगेट होना चाहिए और कहाँ पे वो लोग प्रॉफिट बुक कर सकते हैं उसके बारे में मैं टोटल बताऊंगा। अभी मैं आज बात करूंगा, अभी बात करूंगा जो है अभी फ़िलहाल market में हो क्या रहा है। market में जिस तरीके से तेज़ी हो रहा है, आपने देखा होगा कि 9500 से market को करीबन अभी तक यहाँ पे लाया है 10200 तक। सो दोस्तों, इस तेज़ी के पीछे काफ़ी बड़ा smart money, smart investors, operators, जो भी आपकी शब्दावली में आप बोल सकते हो उनको, उनका भी इसके पीछे हाथ है। सो इसी के साथ हम लोगों को अभी अगर आज ने आप अगर आज आपने आज का अगर रुझान देखा होगा, nifty का जो कारोबार देखा होगा, तो आपको आज पता चला होगा कि nifty में लास्ट 9200 के स्तर पर आपने selling pressure काफ़ी बड़ी मात्रा पे देखा है। सो दोस्तों, अगर हम लोगों को जो 9200 से फिसल के market आज जो बंद हुआ है वो 10060 के पास बंद हुआ है, तो हम लोग को ये चेतावनी है क्या? इसका मतलब कहीं चेतावनी है? सो दोस्तों, इसी का हम लोग एनालिसिस करने के लिए पता करते हैं हम लोग को ये तेज़ी के पीछे क्या हो रहा है। ये तेज़ी के पीछे स्पेशली पूरी तरीके से जो है ऑपरेटर्स का हाथ होता है। ऑपरेटर्स, smart investors, ये लोग चाहते हैं कि अभी इन लोगों को करीबन 10,400 से लेकिन 10,500 तक ये लोग ये इंडेक्स को बढ़ा सकते हैं। हालांकि दोस्तों, आजकल जो इंडेक्स मैनेजमेंट करके इन लोग जो है टोटली इजी वे पे इन लोग इंडेक्स को वहाँ पे लेके जाते हैं। सो दोस्तों, 10,500 क्यों अगर आप बोलते हो तो इसके पीछे एक टेक्निकल इंडिकेशन भी आ जाता है। जैसे कि आपने अगर फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल देखा होगा, अगर साढ़े सात हज़ार का जो रिसेंटली बॉटम किया था मार्च महीने में, उस वहाँ के अगर बॉटम से अगर आप देखोगे तो इसका जो टोटली तरीके से जो रिट्रेसमेंट लेवल आता है वो ऑलमोस्ट 10,500 के लगभग आता है। सो दोस्तों, अगर इस रैली में हम लोगों को अभी करना क्या है, एक सबसे बड़ा क्वेश्चन है। सो Long term हो या Short term investors हो, इन लोगों को इसमें पूरी तरीके से सिर्फ ऑब्जर्व करके हम लोगों को सिर्फ देखना है कि 9,970 का जो अहमियत इम्पोर्टेंट पॉइंट लेवल है वो हम लोग का स्टॉप लॉस होगा, और इसी के साथ हम लोग इसको ऑलमोस्ट हम लोग अभी सो, दोस्तों, मैं आज अभी बताऊंगा आपको कि Long term investor और Short term investor है, इनको अभी एग्जैक्टली करना क्या है। आपको जो है 10,000 से लेके 10,200 का जो लेवल है उस लेवल में आपको आपके पोर्टफोलियो का 40 से 50 टक्का जो stocks है वो आपको यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना है। क्योंकि अगर यहाँ से जैसे ही इंडेक्स अगर ऊपर आता है, गए छः दिन के तेज़ी के बाद अभी काफ़ी टाइम करीबन कल एक आध दो दिन शायद मंदी भी हो सकता है, तो इस मंदी के पहले ही आपको यहाँ पे थोड़ा प्रॉफिट बुक करना है। पचास टका बुक होने के बाद आपको आने वाले टाइम में ये शायद आपको कहीं मौका भी दे सकता है कि आने वाले टाइम में आपको बचा हुआ जो प्रॉफिट बुक करना है आप बड़े लेवल पे या Long term के लेवल के हिसाब से आप बचा के रख सकते।